असम में हुआ अनोखा विवा, मेहमानों ने दूलादु लहन को गिफ्ट में दिये पुराने कपड़े और किताबें असम के बकसा जिले में स्थित कटाली गाव में शुकरवार को एक अनोखी शादी देखने को मिली जहां लोग दूलहाद दूलहन को गिफ्ट करने के लिए पुरानी चीजे लेकर पहुँच गए वहीं दूलहाद दूलहन ने मेहमानों को रिटर्न गिफ्ट में पौधे दिये दरसल भुपेंड राभा और बवीता बोरो ने अपनी शादी के कार्ट पर एक सर्विस टू मैंकाइंड का संदेश लिखा था इसमें दूलहे ने रिसेप्शन पर आने वाले मेहमानों से दरूर तमन के लिए पुराने कपड़े और किताबे लाने का अनुरोध किया था दूलहे की इस गुजारिश के बाद सभी लोग इस नएक काम में युगदान देना चाहता था मुशालपूर के एक सरकारी कॉलेज में अंग्रेजी विभाग में सहायक प्रोफेसर के रूप में कारेरत राभा ने कहा जब हम शादी की बात करते हैं तो यह आम और पर लोगों गिफ्ट और खाने के बारे में होता है मैंने इसे एक अफसर का रूप देने के बारे में सोचा मेरा मानना था कि इस शादी में करीब तीन हजार लोग शामिल होंगे इसलिए मैंने निमंतरन कार्ड में एक संदेश लिखा था हमारे गाउं के लोग इस काम को एक अच्छे उदाहरन के रूप में ले सकते हैं और फेसे इसे दोहरा सकते हैं इस माध्यम से मैं जागरुपता संदेश का प्रसार करना चाहता था मुशालपोर में नमबर दो कटाली गाउं को बकसा जीले के सबसे स्वच्छ गाउं की माहियता दी गई थी गाउं की हर सड़क पर दोनों तरफ बैने लगे हैं जिन में परियावरन संग्रक्षन के महत्व और समाज के निमों का पालन करने के बारे में कहा गया है राभा ने बताया हमारे पास तीन सोसायर्टी हैं और गाउं को साफ रखने के लिए उनके बीच काम विभाज़त किया गया है सोसायटी के लोग हर तरह के काम करते हैं सड़कों पर गोंबर साफ करने से लेकर नेमों की धजिया उड़ाने वाले किसी भी व्यक्ति पर नजर रखने तक का हम आदेवासी हैं फिर भी हम शराब की विक्री पर प्रतिबंध लगा रखा है शराब का सेवन करने वाले किसी भी व्यक्ति को 10,000 रुपे का जुर्माना भरना पड़ता है उन्होंने इन में से 100 सायर्टी के साथ अपने विचार को साज़ा किया हाला कि ग्रामीनों को इस तरह की पहल पर संदेख था लेकिन वे मदद करने के लिए एक जुठ हुए तब राभा ने एक यूरोपिय दोस्त की मदद से अपने घर के बाहर बैनर लगा है उनके दोस्त ने इसके पहले भी शादी के मेहमानों के लिए एक सांस्कृतिक कारेक्रम का आयोजन किया जहां उन्होंने अपने गाओं के घाड़ी खीचने वालों को कपड़े बाटे थे शादी में एक कत्र किये गए कपड़ों का बंदल अब इन सोसायंटी द्वारा उन लोगों को बाटे जाएंगे और शादी में मिली हुई सारी किताबें ग्रामीनों के लिए एक open library में रखी जाएंगी राभा का मानना है कि गाउं के लोगों को शिक्षा के लिए प्रेरित करना एक बड़ा कदम है